punjabi kadhi, राजस्थानी कढ़ी तो आपने बहुत खाई होगी और सुनी होगी। आज मैं बना रही हूँ कढ़ी बड़ी, जो कि यूपी, बिहार, झारखंड में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और जो हम नॉर्मल बेसिक kadhi pakora खाते हैं उससे इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है। काफ़ी ट्रेडिशनल और ऑथेंटिक रेसिपी है। इसे काफ़ी शुभ भी माना जाता है, मतलब जब भी कुछ अच्छा होता है तो इसे बनाया जाता है। तो जो kadhi pakora है ना, बहुत जगहों में, मतलब हर घर में अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है। कहीं सिर्फ चने की दाल से बनाई जाती है, कहीं उड़द की दाल से, कहीं दोनों ही, कहीं दोनों को मिक्स करके। आज मैं बना रही हूँ चने के दाल की, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो मैंने यहाँ तकरीबन आधा कप के करीब चना दाल लिया था, आधा कप से थोड़ा मोड़ा ज़्यादा होगा, मैंने नाप करके यूज़ नहीं किया था। और इसे मैंने छः से सात घंटे के लिए भीगने के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो इंच अदरक का टुकड़ा। आप चाहें तो यहाँ पर दो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं की है। अब क्या करेंगे ना कि इसे ग्राइंड करेंगे। तो जो चना दाल है ना, उसे हल्का सा दरदरा ग्राइंड करना है। तो मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये ऐसे ड्राई में ग्राइंड नहीं हो रहा था। थोड़ा ही पानी ऐड किया है, बहुत ज़्यादा नहीं। और देखिए इसका टेक्सचर अभी कितना बढ़िया है, हल्की सी दरदरी है। जब दरदरी रहती है ना तो इसके कढ़ी और बड़ी दोनों ही बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होते हैं। अब तैयारी करते हैं कढ़ी की। तो मैंने यहाँ पर दो कटोरी के करीब दही ली है और ये खट्टी दही है, मतलब मैंने रात को ही बाहर रख दिया था ताकि ये थोड़ी सी खट्टी हो जाए। और खट्टी दही की जो कढ़ी है ना, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। मैंने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही दही का यूज़ किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे। आप चाहें तो यहाँ पर डेढ़ कटोरी के करीब भी दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे। उसके बाद जो हमने चना दाल ग्राइंड करके रखा था ना, उसे हम ऐड करेंगे तीन टेबल स्पून के करीब। जो नॉर्मल बेसन वाली कढ़ी होती है ना, उससे इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। बहुत जगहों उड़द दाल से भी बनाई जाती है, तो आप उड़द दाल भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, साथ ही एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें जीरा पाउडर ऐड किया और एक चम्मच ही आमचूर ऐड किया है। आमचूर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। आप कभी भी कोई भी दही की ग्रेवी बना रहे हो, कढ़ी बना रहे हो, आप अगर आमचूर ऐड कर देंगे ना तो वो जो दही है ना बिल्कुल भी नहीं फटेगी और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा हो जाता है। सारी चीज़ों को फेंटने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया दो से ढाई कप के करीब पानी। थोड़ी पतली ही रखी है मैंने कंसिस्टेंसी, क्योंकि इसे हमें पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए बॉईल करना है, तो ये फिर गाढ़ी होना स्टार्ट हो जाएगी। अभी मैं बना रही हूँ इधर जीरा राइस, क्योंकि कढ़ी के साथ जीरा राइस बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। कुकर में ही बना रही हूँ। एक चम्मच के करीब मैंने इसमें घी ऐड किया है, साथ ही तेज़पत्ता, एक चक्री फूल, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, डेढ़ चम्मच के करीब जीरा ऐड किया है। और ये जो बासमती चावल थे ना, इसे मैंने पंद्रह मिनट पहले भीगने के लिए रखा था। तो इससे क्या होंगे ना, जो चावल है ना, बहुत ही अच्छे खिले खिले बनते हैं और टाइम भी कम लगता है। एक विसल में ये रेडी हो जाएगा। एक कप के करीब मैंने चावल लिया था तो दो कप मैंने पानी ऐड किया है। साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। और यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा नहीं मिक्स करेंगे, नहीं तो जो चावल है ना टूटने लगेंगे। अब क्या करेंगे, इसे मीडियम फ्लेम पर एक विसल आने तक के लिए पका लेंगे और खुद ब खुद कुकर का ढक्कन खुलने देंगे तो वो जो चावल है ना बहुत ही अच्छे बन करके तैयार होंगे। आज की जो कढ़ी बड़ी है ना, मैं बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ, लेकिन जो लोग प्याज डालना चाहते हैं तो इसी स्टेज पे आप एक प्याज लंबे लंबे लच्छों में काट लें और आप ऐड कर सकते हैं। तो जनरली हमारे यहाँ जो कढ़ी बड़ी है ना, बिना प्याज के बनाई जाती है। और बहुत लोग इस मिर्च के बारे में बोलते हैं, पूछते हैं कि कौन सी मिर्च है, इसे बोर चिल्ली बोलते हैं, बोरिया मिर्च बोलते हैं। तो अब मैं यहाँ पर सरसों का तेल ऐड कर रही हूँ कढ़ाई में। साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड किया एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच मेथी दाना, दो तीन तेज़पत्ता ऐड करेंगे, साथ ही सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे, एक चुटकी करीब हींग ऐड करेंगे और एक चम्मच कसूरी मेथी, साथ ही थोड़ी सी हल्दी यहाँ पर भी ऐड करेंगे। इससे जो कढ़ी का कलर है ना बहुत ही अच्छा आएगा। फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और जो दही वाला मिक्सचर हमने बना के रखा था ना चना दाल के साथ, वो ऐड कर देंगे। फ्लेम को एकदम अभी लो रखेंगे और कंटिन्यूअसली यहाँ पर इसे चलाते जाएंगे जब तक कि जो कढ़ी में है ना उबाल ना आने लगे। अगर आप पहले ही चलाना छोड़ देंगे तो कढ़ी यहाँ पर फट सकती है, तो लगातार आप इसे लो फ्लेम पे मिक्स करते रहें। कढ़ी उबलने लगेगी तो आप इसे छोड़ सकते हैं। अब बनाएंगे बड़ी। तो जो चना दाल था ना उसे मैंने बाउल में निकाल लिया। उसी के साथ मैंने इसमें दो टेबल स्पून के करीब बेसन ऐड किया। इससे जो बड़ियाँ हैं ना बहुत ही अच्छी फूली फूली हल्की फुल्की बनेंगी। अदरक मिर्ची ऐड किया बारीक, साथ ही जीरा, अजवाइन, हल्दी, धनिया पाउडर, थोड़ी सी जीरा पाउडर मैंने इसमें ऐड किया और एक सूखी लाल मिर्च को इस तरह से बारीक चॉप करके ऐड करेंगे, क्योंकि बड़ी सूखी लाल मिर्च के बिना बिल्कुल अधूरी है। टेस्ट अच्छा आता है। अगर आप थोड़ा तीखा कम पसंद करते हो तो स्किप कर दीजिएगा। साथ ही नमक और हींग ऐड करेंगे और इसे यहाँ पर मिक्स करेंगे, मतलब चार से पाँच मिनट तक के लिए इसे अच्छे से हाथों से फेंटेंगे। इससे जो बड़ियाँ हैं ना बहुत ही अच्छी फूली फूली बनती हैं, हल्की बनती हैं। और जब हम इसे कढ़ी में ऐड करेंगे ना तो इसका जो साइज़ है ना बिल्कुल डबल हो जाएगा कढ़ी पी करके। और इसमें सोडा वगैरह ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसे थोड़ा सा पानी में ऐड करके देखेंगे, देखिए कैसे ऊपर आ गई है तैर करके, तो ये बिल्कुल तैयार है। अभी जो कढ़ी है ना उसे उबलते हुए यहाँ पर पंद्रह से सत्रह मिनट हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे, इसे दूसरे साइड कर देंगे। कढ़ी की सबसे अच्छी पहचान होती है ना कि जब ये उबलने लगती है ना तो इसके साइड साइड में ना एकदम मलाई सी जम जाती है, तो ये एक अच्छी कढ़ी की पहचान होती है। और जो इधर राइस है ना वो भी हो गया था। अभी इसे बहुत ज़्यादा नहीं चलाएंगे, नहीं तो ये टूटने लगेंगे।
और अब हम बनाते हैं बड़ियाँ। तो जो बड़ी है ना जनरली सरसों के तेल में ही बनाई जाती है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अगर आप नहीं यूज़ करते हैं सरसों का तेल ना, तो आप कोई भी तेल में से बना सकते हैं जो भी आप खाते हो। यहाँ पर मैं बड़ियों को रखने के लिए यूज़ कर रही हूँ Oddy Ecobake. तो देखिए जो तेल है ना अच्छा गर्म हो गया है, अब हम इसमें बड़ियाँ तलेंगे। तो जो नॉर्मली गांव में शादियों में बनाई जाती है ना, बड़ियों का जो साइज़ होता है ना बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा होता है। मैंने यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं बनाया है, मीडियम साइज़ के ही मैंने यहाँ पर बना करके तैयार किए हैं। जब तेल यहाँ पर अच्छा गर्म हो जाए तो आप बड़ियों को ऐड कीजिएगा और फ्लेम को लो करके अच्छे से बड़ियों को फ्राई कीजिएगा। इसी अंदर तक एकदम सॉफ्ट अच्छे स्पंजी बन करके तैयार होते हैं। आप देख सकते हैं हमारी कढ़ी भी कितनी अच्छी दिख रही है और ये बॉयल होकर के बिल्कुल मतलब आधी हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे बढ़िया और अब हम यहाँ ऐड करेंगे नमक। अगर आप नमक पहले ऐड करेंगे तो जो कढ़ी है ना वो फट सकती है, तो कुछ कुछ चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा तो जो कढ़ी है ना बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होंगी। बड़ी डालने के बाद मैं यहाँ पर दो से तीन मिनट तक के लिए कढ़ी को उबालूंगी, नहीं तो ये टूटने लगेंगी। और जो कढ़ी बड़ी है ना उसके साथ ना पकौड़ी भी सर्व की जाती है, मतलब पकौड़ा पकौड़ी जो भी बोलते हैं, हमारे तरफ तो पकौड़ी ही बोलते हैं। तो मैंने यहाँ पर आलू और बैंगन को पतला पतला स्लाइस में काट लिया है। ऊपर से मैं यहाँ पर हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, साथ ही नमक और एक चुटकी के करीब गरम मसाला ऐड किया है। और क्या करेंगे ना, इसे यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में इस तरह से। आप चाहें तो इसे नॉर्मली ऐसे भी शाम में चाय के साथ बना सकते हैं। जो बैटर बचा हुआ था ना पकौड़ा मतलब बड़ी वाला, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके पतला कर लिया है और इसमें बैंगन और आलू वगैरह ऐड कर देंगे। आप चाहें ना तो यहाँ पर प्याज भी, प्याज से भी इसे बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, या फिर लौकी से भी। अब इसमें एक एक करके हम यहाँ पर जो पकौड़े हैं ना तल लेंगे, बैंगन और आलू वाले। और ये जो नॉर्मली हम बेसन वाले बनाते हैं ना, उससे इसका टेस्ट बहुत ही अलग आता है, बहुत ही अच्छा लगता है। कढ़ी बड़ी के साथ, राइस के साथ इसका कॉम्बिनेशन एकदम परफेक्ट है। अब लगाते हैं हम कढ़ी बड़ी में एक तड़का। तो मैंने यहाँ पर राई ऐड किए, साथ ही अदरक, मिर्च और कड़ी पत्ता ऐड करेंगे, साथ ही हींग ऐड करेंगे, थोड़ी सी कसूरी मेथी और फ्लेम को यहाँ पर ऑफ कर देंगे। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आप लहसुन खाते हो ना तो लहसुन भी ऐड कीजिएगा, उससे भी टेस्ट अच्छा आता है। आपको ये कढ़ी बड़ी देख करके ही पता लग रहा होगा कि कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार हुई है। मेरे मुंह में अभी से ही पानी आ रहा है, इतनी ज़्यादा लाजवाब लगती है। प्लेन राइस के साथ सर्व कीजिएगा या फिर जीरा राइस के साथ, बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।